जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ कि भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे यंत्र के बारे में जानकारी देने वाला हूँ कि जो भी व्यक्ति इस यंत्र को धारण करके यदि किसी व्यक्ति को मिलता है तो उसकी सारी धन संपदा, भौतिक संपत्ति को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है, खींच लेता है। और ये किस तरह से काम करता है इसकी संपूर्ण जानकारी मैं आपको दूंगा। लेकिन इसके पहले दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से पहुंचेंगे, तेज़ी से पहुंचेंगे और आप उन्हें मिस नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ उस यंत्र के बारे में कि जिस यंत्र को यदि व्यक्ति धारण करता है, फिर वो जिस किसी भी व्यक्ति से मिलता है तो उसकी धन संपत्ति को अपनी ओर आकर्षित कर लेता है। पूर्व में दोस्तों आप लोगों ने सुना होगा कि बाली के पास में ऐसी शक्ति थी कि वो जिस किसी भी व्यक्ति से मिलता था तो उसकी आधी शक्ति को अपनी अंदर खींच लेता था। ऐसा ही कुछ इस यंत्र में है कि जब व्यक्ति इस यंत्र को धारण करता है तो इस यंत्र की शक्तियां ऐसी हैं कि आप जिस किसी व्यक्ति को मिलेंगे तो हर व्यक्ति का अपना एक आभा मंडल होता है, एक सौर्य मंडल होता है, उसके आसपास उसके अंदर पॉजिटिव या नेगेटिव एनर्जी विद्यमान होती हैं। कोई भी व्यक्ति के आसपास पॉजिटिव एनर्जी और नेगेटिव एनर्जी विद्यमान होती हैं। जब आप इस यंत्र को धारण करके किसी भी व्यक्ति को मिलेंगे तो उसकी जो पॉजिटिव एनर्जियां हैं वो आपके तरफ आकर्षित होने लग जाएंगी। ऐसे आप जितने ज़्यादा लोगों से मिलेंगे, जितने सफल लोगों से मिलेंगे, क्योंकि जितने लोग ज़्यादा सफल होते हैं उसके आसपास वैसा ही आभा मंडल होता है, उतनी ही पॉजिटिव एनर्जियां उसके आसपास होती हैं। तो उस पॉजिटिव एनर्जी को ये अपने अंदर आकर्षित करने लगता है। तो इससे क्या होता है कि जिस व्यक्ति ने इस यंत्र को धारण किया होता है उसके आसपास बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जियां इकट्ठी हो जाती हैं, उसके स्वयं के अंदर पॉजिटिव एनर्जी जनरेट होने लग जाती है। और जब किसी व्यक्ति के आसपास बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जी होती हैं तो ऐसा व्यक्ति भौतिक सुखों को फेंकता है। हर जगह उसको जहाँ कहीं भी वो जाता है वो सेंटर में होता है, लीडर का रोल अदा करता है और उसकी बातें हर जगह मानी जाती हैं, हर जगह उसको मान सम्मान मिलता है। तो जब आप ऐसे यंत्र को धारण करते हैं और आप जिस किसी व्यक्ति को मिलते हैं तो उस व्यक्ति के अंदर जितनी भी पॉजिटिव चीज़ें हैं, पॉजिटिव एनर्जी क्या काम करती है कि किसी भी व्यक्ति के अंदर पॉजिटिव चीज़ों को जनरेट करती हैं। इससे उसके अंदर अच्छी सोच आती है, उसका बिहेवियर चेंज होता है, उसके अंदर काम करने की नई नई सोचें आने लग जाती हैं। ऐसा व्यक्ति ऊर्जावान रहता है, हर समय ऐसा व्यक्ति ऊर्जावान रहता है, किसी भी कार्य को करने के लिए ऐसा व्यक्ति तत्पर रहता है। ऐसे व्यक्ति के अंदर आलस्य बिल्कुल भी नहीं देखा जाता है। और जब भी यदि आपको या किसी भी व्यक्ति को सफल होना हो तो व्यक्ति के अंदर ऊर्जावान होना अति आवश्यक है। ऐसे व्यक्ति के अंदर पॉजिटिव एनर्जी का होना अति आवश्यक है। ऐसे व्यक्ति के अंदर किसी भी कार्य के प्रति तत्परता होना अति आवश्यक है। तो ये सारे गुणों को ये यंत्र अपनी ओर आकर्षित करता है। ऐसा करने से एक के बाद एक के बाद जितने व्यक्तियों को आप मिलते जाएंगे तो उनके सारे ही सद्गुण आपके अंदर आते जाएंगे। उनकी जितनी भी भौतिक क्षमता है, बौद्धिक क्षमता है, जितनी भी अच्छाइयाँ हैं, वो सारी आपके अंदर विद्यमान होने लग जाएंगी। धीरे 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 आपके अंदर बहुत सारी पॉजिटिव एनर्जियों का वास हो जाएगा। इसके बाद आप जो कोई भी काम करेंगे, हर उस काम में आपको सफलता ही सफलता मिलेगी, हर जगह आपको सफलता मिलेगी। और जब आपको हर जगह सफलता मिलेगी तो ये जो वर्तमान युग है, इसमें सफलता का एक बहुत बड़ा रिजल्ट पैसा होता है। तो जब आपको अपने कामों में सफलता मिलने लग जाएगी तो आपके पास में पैसा भी आना प्रारंभ हो जाएगा, आपको मान सम्मान भी मिलने लग जाएगा। यंत्र मैं आपको बता देता हूँ किस तरह का यंत्र है। ये देख लीजिए, इस तरह का ये यंत्र है। इसको आप वाइट प्लेन पेपर पर लाल रंग से, कुमकुम से बना ले, लाल पेन से बना ले, कैसे भी इसको आप बना करके रख लें। इसे आप कभी भी बना सकते हैं, सूर्योदय से सूर्यास्त के मध्य में कभी भी बना सकते हैं। ऐसे आपको एक हज़ार यंत्र बनाने हैं और इन एक हज़ार यंत्रों को आपको पानी में प्रवाहित कर देना है। और एक हज़ार एकवा जो यंत्र है, इसको आपको तांबे के ताबीज में या चांदी के ताबीज में भर के अपने बाजू में या अपने गले में धारण कर लें। इसको हमेशा अपने साथ में धारण करके रखें। इसको धारण करके आप जिस किसी भी व्यक्ति को मिलेंगे, जैसा कि मैंने बताया, उस व्यक्ति की सारी पॉजिटिव एनर्जी आपके पास खींची चली आएगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।